अपनी बातें जो है दो तीन हिस्सों में रखूंगा पहली चीज ये कि हम लोग बजट पे इतना जादा ध्यान क्यूं दे रहे हैं उसकी वज़े क्या है और जो मौझूदा बजट आया है वो किस तरह का है पिछले सालों में और खास तोर से जो बजट के बाद के जो मरहले ह हैं उसमें भी हम कैसे जो है मौदाखलत करें तो अगर हम लोग बात करें कि बजट इतना इंपोर्टन क्यूं है तो हम लोग यह जानते हैं कि हम लोग एक डिमोकरिटिक कंट्री में रह रहे हैं और जो आवाम है वो सूप्रीम है मतलब उसकी एहमियत जो है वो कहीं जादा तो हम उसको समझें और उसको उसका जाहिजा लें साथ-साथ जो बजट एनलिसीज है तो उसको हम एक टूल के तोर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं जस्टू इंप्रूव दी एकाउंटिबिटी आप दी गावर्मेंट और जस्ट इस्टेंदिन दी गावर्नेंस सिस्टम जो ह के लिए हैं तर के लिए साथ-साथ साथ जो जवाब दे भी है मतलब को भैंड स्विक बेज़ देते हैं और जो भी कर रहे ह 될 गोम को जवाब दें जैससे बावेंटरिंस लोकसभा具 आरा सक barkow को जवाब दे हैं, साथ साथ वो अवाम को भी जवाब दे हैं, तो हम इस जो budget analysis है, उसको करके उनको हम जवाब दे बना सकते हैं, तो बुनियादी तोर से हम यह समझें, कि हम सब जो है, वो जो डेमोक्रेसी है, वो citizenship प्रवाइड करता है, तो इंडिया का जो माहौल है, उसमे के लिए बराबरी का है, और उसमें हर कोई, चाहे हो minority हो, मुस्लिम हो, औरत हो, बच्चा हो, सब का एक equal right है, तो उस हक के तोर पे हमारा यह फर्ज बनता है, साथ साथ क्या है, कि हम सब कही न कहीं tax पे करते हैं, कहीं न कहीं हम लोग किसी न किसी तरह के से tax पे करते हैं, चा हैं, तो यह हमारी collective responsibility है, मतलब एक democratic society में रहते हुए, कि हम budget को assess करें, उसको समझें, और उसको कहीं न कहीं इस्तेमाल करें, चाहे education के तौर पे हो, चाहे education के तौर पे हो, चाहे वो parallel maintenance साथ कोई meeting करके हो, कहीं न कहीं किसी तौर पे हम उसमें intervene करें, यहां से मैं एक चीज य उतना ही नहीं है, एक लफ्स है, budgetary cycle, मतलब यह पूरा एक जो है, मरहला है, जो मतलब budget का, वो कई हिस्सों से होकर गुजरता है, तो उसको हम अगर थोड़ा और बाटें, तो उसको हम ऐसे मान सकते हैं, कि budget formulation एक process है, जिसमें क्या होता है, कि budget की पुरी तैयारी का, एक मरहल होता है, जिसमें तमाम तरह के लोग शामिल होता है, तो वो formulation phase है, अगर budget एक तारिक को आया, एक फर्वरी को, इस बार तो एडवांस हो गया, आम तोर से 28 को budget आता था, तो उसके पीछे भी जो है, गौर्मेंट ने जो logic दिया है, यह है, कि आम तोर से क्या होता था, कि financial year हम count देते थे, एक्चली क्या है, कि जो भी government machinery है, उसको चलाने के लिए public जो representative है, लोकसभा के members या जो भी assemblies है, तो उन सब की जो है, रजामंदी ज़रूरी होती है, तो वो आम तोर से क्या होता था, कि एक दो महिने के लिए, तीन महिने के लिए, ओटाने count होता था, इस पर government क है, तो जो मरहला है, यह फॉर्मुलेशन का एक मरहला हो गया, उसके बाद इनेक्टमेंट का एक मरहला हो गया, उसके बाद क्या है, कि इंप्लिमेंडेशन का एक मरहला हो गया, उसके बाद क्या है, उसके बाद क्या है, आओडिट का एक मरहला हो गया, आचा, मैं तो और र कब से अप्रील से होगा तो जो फॉर्मूलेशन का प्रोसेस है उसकी अपनी अहमियत है मतलब जैसे आपका अभी जमा हुए है बजट के इनेक्टमेंट प्रेजेंट करने के उसमें लेकिन जो फॉर्मूलेशन का प्रोसेस है वो अपने आप में नहायत मतलब अहम है जो कि हम पुरा मरहला जो है, वो जोलाई से शुरू हो गया था, जोलाई अगस्य शुरू हो गया था, तो इसकी पुरी connectivity है, मतलब वो district से ले करके, state से ले करके, और फिर जा करके, मरकजी सते पे वो एक साथ compile होता है, इसलिए कि scheme और programs होते हैं, तो budget का पुरा मरहला जो है, वो शुर रजामंदी उस पे जरूरी है, तो आम तोर से रजामंदी, मतलब budget cut नहीं होता, जो भी discussion होगा, उसमें कोई बहुत changes नहीं आने हैं, लेकिन approval जरूरी है, फिर जैसे मैंने जिक्र किया था, कि April से जो है, वो implementation का दौर शुरू होगा, जब साल खतम हो जाएगा, तो audit का process पर इंडिविज्वल अपने इंफरादी तोर पर इन सारे process में शामिल हो सकते हैं, अच्छा, अब बात आई formulation की जैसे, formulation में civil society के लिए भी window है, उनके लिए भी जगे है, formulation में department और ministries अपने budget बना करके, अपने level पे अलग-अलग ministries के directors, finance ministry के साथ discussion करते हैं, कि next year उनको क्य चाहिए, तो वो एक demand for grants बनता है, लेकिन उस process में, जैसे मैं एक जिकर करूँगा, कि खुद ministry जो है, वो council करती है, कई सारे उनका एक love is stakeholders, हाला मतलब बहुत proper नहीं है, बट वो बोलते हैं stakeholders, तो उसमें जैसे आपके आएंगे सारे states के सारे सूबों के finance minister, उसमें उनके साथ ministry council करती है, जो भी trade bodies है, SOCM या Chamber of Commerce जो भी है फिक्की, इनके साथ करती है, economists के साथ करती है, वो consultation, farmers group के साथ करती है, trade unions के साथ करती है, और पिछले चार सालों से उनके पास formal window है, मेरे खाल से यहां कुछ लोगों को वाकफियत होगी इस पर, कि वो बुलाते हैं social sector के नाम प करते हैं, कि आप अपना proposal दीजिए, कि इस budget से आपकी क्या उम्मीद है, साथ-साथ जो है, एक link भी ministry activate करती है, और उस पर भी proposal invite करती है, तो एक हमारे पास formal window ministry of finance के साथ तो है, being a, मतलब individual एक शहरी के तोर पे, और aug nationally, उसके साथ वो invite भी करते हैं, अब उसका effectiveness अपनी जगे है, बट मैं processes की बात करना था, इनेक्टमेंड में क्या होता है, कि MPs और जो भी हमारा demand for grants बन के जाता है, उस पर discussion होता है, बट जो पिछले साल का proposal है, उसको बाकेदा एक departmentally related standing committee होती है, वो उस पर scrutinize करती है, कि पिछला budget कितना था, वो खर्च क्यों नहीं हो पाया, बार वो पूछते हैं कि benefits किसको किसको गया, वहां पर हमारे लिए एक window होता है, मैं खुद कई बार ऐसा गया हूं, कि जो departmentally related company committees है, उनको deposition देने के लिए, कि नहीं हमारे रिसर्च किया और यह हमें gets लग रहे हैं, तो वो फिर क्या होता है, रिपोर्ट में डालते हैं, तो मंडे के बाद अगर जो time होगा, या फिर अलग-अलग जो demand for grants हैं, उस पर discussion होगा, भली changes नहीं आएंगे, next year में कुछ आ सकते हैं, current year में नहीं आएंगे, बट influence कर सकते हैं, तो यह enactment के pre-phase में आप कर सकते हैं, implementation का एक जो दौर शुरू होता है, उसमें अगर हमें पता हो, कि particular scheme में कितने खर्चे हैं, या particular department के पास कितने पैसे हैं, तो हम उनको scrutinize कर सकते हैं, उनको track कर सकते हैं, ठीक है, last का जो phase है, जो audit वाला है, उसमें CAG या AG offices जो करती हैं, उस process में भी window create लोगों ने किया है, कि लोग अपने individual जो भी experiences हैं district level पे, वो AG offices को supply करते हैं, कि आप जो audit कर रहे हैं, ऐसा नहीं हमने भी social audit किया है, और इस तरह की चीज़े निकल के आ रही हैं, तो ठीक है, मैं एक, मतलब, चुकि यहां बात मैं इसलिए कर रहा था, कि हम सब stake holder हैं, मतलब हम सब के लिए जगे हैं, भले हम उसको fill करें ना करें, बट हम कर सकते हैं, अब रहा budget जो है, वो कई मानों में जो objective है, वो यह है, कि जो भी regionally, मतलब, इलाके के हिसाब से जो भी development gaps हैं, या जो socio-economic groups हैं, अलग-अलग, उनमें जो development disparity या gaps हैं, या जो गहर बराबरी है, उसको fill करना चाहिए, यह उसका ultimate objective है, budget का, और साथ-साथ हमें वो direction देता है, कि आने वा budget किस माहल में मतलब आया, अगर आप देखें, तो पिछले दो-तीन सालों से हम सब जानते हैं कि, और हम सब महसूस भी कर रहे हैं, कि globally जो है, वो economic slowdown है, globally है, यह problem, अब उसके बहुत सारे अपने आप में एक topic है, तो उस पर बहुत सारा detail में ना जाएं, बट उसका आसर जो culture की productivity में काफी problem रहा है, पिछले दो सालों से, साथ-साथ अगर आप बात करें, global economy में slowdown और उसका impact, तो हमारा जो industrial production जो है, index वो काफी negative में जा रहा है, एक sports काफी slowdown हुए, तो यह अपनी जेके एक परेशानी है, तो उसका भी एक सबब है, कि जो हमारी economy जो है, वो private spending है, तो उसमें क्या है कि अगर globally slowdown है, तो हमारी जो private investment है, वो भी नहीं हो पा रहा है, और कई वज़े से जो हमारी यह government, आई पिसली government यह जो प्चल लई है, उसमें जो बहुत सारे reform करने थे, उसके wait करने के उसके इंदिजार के चक्कर में भी, जो private investment है, वो काफी slow रहा है, जितना होना चाहिए था, वो नहीं रहा है, तो उसकी वज़े से भी employment पे असर हो रहा है, demand कम है, उसके बाद तीसरी चीज़ जो है, जो currency band है, जिसे हम demonetization कहते हैं, उसने भी काफी हद तक impact किया, पिछले दिनों में, तो इस अगर context में अगर बात करें, तो होना यह चा information है, कि हम सव रुपे खर्च करने जा रहे हैं, तो सव रुपे खर्च करेंगे, वो हम प्लान कर रहे हैं, और सव रुपे खर्च करने के लिए, हमें इन इन, मतलब, sources से, इन इन जगों से हमें आमदनी कठा करने है, तो अगर आप बात करें कि इस government को, मतलब, इस budget में मतलब एक आम आदमी के जुबान में बात करें, और GDP का टर्म्स हम लोग समझ रहे हैं, सब लोग, जाधा तर, कि एक साल के अंदर जो हमारे तीन सेक्टर हैं, agriculture और manufacturing और services, उनसे जो value addition होता है, उसको हम GDP के तोर पे, एक indicator के तोर पे इस्तिमाल करते हैं, अगर public investment की बात करें तो मैंने कहा कि अगर पूरे आप municipal bodies, state government, central government को ले ले, तो 30 पैसा एक रूपए में जो है, अगर आपका एक रूपए GDP है, तो 30 पैसा public, मतलब, government spending, अब अगर आप ये कहें कि इतने सारे परिशानियों के बावजूद भी क्या government ने अपने खर्चे बढ़ाए, तो नहीं, मत पिछले साल के भी हमारे पास एदादू शुमार होते हैं, तो उसको हम revised estimate के नाम से जानते हैं, actual estimate के नाम से जानते हैं, उससे पिछले सालों का, तो आगर आप compare करें, कि अभी मौझूदा बजट है 17-18 के लिए, 16-17 में जो government का खर्चा है, वो government of India के हम बात कर रहे हैं, वो government ने spending बढ़ाया नहीं है, spending बलकि लगभग 1% से of GDP कम हो गई है, लगर compare करें, तो कुल मिला करके पहला indicator तो अच्छा नहीं है, कि मतलब government अगर चाहती कि लोगों में demand creation हो, economic activities बढ़ हैं, तो हम highways में, social sector में पैसे जारा डाल दें, ताकि लोग implied हूँ, लोगों के हाथ में प पाई, जो total खर्चा बढ़ना चाहिए था, वो नहीं बढ़ पाया, मेरे पास एक document है, मैं आप लोगों के साथ शेर कर लोगा, data के पार्ट पे आप लोग उसको refer करियेगा, मतलब अगर आपको चाहिए होगा exactly data, तो वो मैं soft copy share कर लोगा, बाद में, हम बात करते हैं कि, जो मतलब total spending तो कम रही है, बट social sector जैसे क्या है, कि जो हमारे अगर एक रूपय है, माल लिया, total budget, तो हम उसको तीन sector में divide करते हैं, ठीक है, तो तीन major sector क्या है, एक तो general sector है, दूसरा economic sector है, तीसरा social sector है, एक दम ये, मतलब document का पूरा process ऐसे ही है, कि government उसी जो है, sectors में डालती है, फिर वो sub-sectors में लेकर आती है, खर्चों को, schemes में लेकर आती है, schemes से और नीचे में लेकर आती है, बट broadly जो है, focus तीन बड़े sectors पे होता है, general sector का मतलब general purposes, तो उसमें defense भी आएगा, उसमें आपके जो है, other security expenditures आएंगे, administration के expenditures आएंगे, pension आएगा, subsidies आएंगी, interest payment आएगा, त इस टाइप के खर्चे book होते है, economic sector जो है, उसमें rural development, railways, highways, इस तरह के urban development issues, इस तरह के खर्चे जो है, वो book होते है, economic sector में, social sector जो है, usually हम लोगों के life से काफी जादा जुड़ा है, हाला other sectors भी जुड़े है, ऐसी बात नहीं है, but social sector में usually education, health, या जो हमारे बहुत सारे जो deprived communities हैं, schedule car, schedule tribes, या खुद minorities का, जो budgeting शुरू हुआ, मतलब 5-6-7 से, 2000-6 से, तो वो भी इसमें शामिल है, तो अगर आप देखें, कि total size of the budget तो बढ़ा नहीं, reduce कर गया, मतलब absolute terms में बढ़ गया, but GDP के terms में हम देखेंगे, तो घटा, इसलिए कि जिस तरह से हमारा जो production था, उसक है, social sector की हम लोग बात करें, जो तीन sector है, उसमें हम लोग नीचे से बात करते है, social sector की, तो social sector में अगर बात करें, health और education की, दोनों बहुत ही prominent sector है, दोनों बहुत ही prominent sector है, और उससे हर कोई आदमी जूरा हुआ हुआ है, जिसको, उसकी मतलब basic necessity है, मतलब उसको हम लोग कहें है, यह human resource development, तो social sector में जो दो यह sector है, इसमें government ने बिल्कुल खर्चा नहीं बढ़ा पाया, अगर आप GDP की टरम्स में भी assess करें, तो लगभग interact है, खर्चा बढ़ नहीं पाया, जैसे, अगर आप बात करें कि इसका कोई benchmark होना चाहिए, education को लेकर कही, तो 1967 में कोठारी commission ने यह कहता है कि अगर हमें education को लेवल पर लेकर आना है, तो कम से कम 6% आप GDP होना चाहिए, spending, public spending, जो कि अभी भी 3.5 से लेके 3.7 तक वेरी करता है, और वो इस budget में भी वैसे ही है, health अगर आपको लेके, अगर GDP के टरम्स में आप बात करें, तो WHO या बहुत सारे जो और एदार ठीक है, अब बात करें हम लोग कि जो अलग-अलग और sectors है, economic sector में, rural development या agriculture, दो बड़े sector है, agriculture से आप सभी जानते हैं कि एक पुरा ये बड़ा sector है, जिसकी जो है contribution GDP में बहुत कम है, बट dependence बहुत जादा है, मतलब hardly जो है, हमारी GDP में ये 12-13% contribute करता है, बट 60% लोग उसी प जादा खराब है, बहुत marginal increase किया है, बजट में, कोई नया scheme ऐसा कुछ नहीं है, और कोई नई changes नहीं है, rural development के बात करें तो उसमें नरेगा एक बड़ा scheme है, housing के लिए एक scheme है, जो कि पहले हम लोग इंदरावास के नाम से जानते थे, अब वो प्रैमिनिस्टर से आवास यो अगर और बात करें, scheme को ले करके, कि जो schemes हमारे बहुत सारे हैं, flagship program जिसे हम लोग कहते हैं, और यह दर असल मैं आपको बताओं कि जो अगर इंडिया को लें, आपकी हमारे पास 29 से स्टेट हैं, साथ यूनिन ट्रेटरीज हैं, इस स्टेट के अपने बजट होते हैं, लेकि काफी हद तक जो स्टेट हैं, वो Government of India के flagship program पे जादा उनका इन्हसार है, इसलिए कि उनके पास बड़े scheme बहुत कम हैं, तो जो हमारे बड़े flagship program से हैं, जैसे आप सर्फ शिक्षा भिहान ले लिजी, आप माधिमिक शिक्षा भिहान ले लिजी, आप मिड़े मील ले लिजी इसी तरह से कर आप आएं, तो ICDS है, तो यह जो बड़े schemes हैं, अगर इनकी बात करें, rural roads की बात करें, इस बार government पैसा नहीं डाल पाई है, और एक और खास बात यह है, कि पता नहीं, इससे पहले आप लोगों को किसी ने जिक्र किया हो, इन सब scheme को ले करके, यह मुझे नही कि हमारे हैं, जो resources का distribution है, पैसे का बटवारा है, टेक्से से जो हम चार बड़े टेक्से से collect करते हैं, मतलब income tax, corporation tax, जो excise duties और custom duties है, उस पैसे को finance commission, जो हमारा होता है, government of India level पे, वो distribute करता है पैसे, तो इसका एक share होता है states के लिए, पिछली बार government of India ने states के लिए share तो money है, tax, जो shareable money है, उसमें पैसा बढ़ाया, इस्टेट के लिए, ज्यादा share दिया, बट क्या किया, कि ये सारे फिलेक्शिर प्रोडाम जिसका मैंने आप से जिक्र किया, जिसमें, कि मतलब बहुत सारे other communities का भी हिस्सा है, अलग-अलग strategies के थुरू, इसमें क्या किया, government ने क पैसे काफी cut-down कर दिये, और साथ-साथ क्या किया, कि ये सारे schemes जो है, वो government of India और state के share से चलते हैं, तो government ने क्या किया, कि उजूली अगर मैं एक scheme का जिक्र करूँ, ICDS, Integrate Child Development Services, उसमें उजूली जो है, वो 90% government of India देती थी, 10% states देते थे, अब क्या हुआ, अब उस changes के पर उन पर काफी जादा burden है, और दो-तीन सालों में क्या है, कि एक अलग तरहीं का confusion है, तो states भी जो है, बहुत ज़दा social sector पर प्रिटाइज नहीं कर पाए, तो इन सारे schemes की हालत जो है, अब काफी confusion में चलती रही, अब फ्ला clarity आ रही है, पर इस state इसको burden समझ रहे हैं, खु अगर आप देखें, पिछले जो है budget का, जैसे 16-17 का, तो जो midpoint आता है, वो revised budget होता है, गवर्मेंट क्या कर रही है, कि usually budget estimate में तो आपको कुछ incremental budgeting 10% की दिख जाती है, बट revised estimate को अगर आप देखें, तो काफी cut down कर दिया जाता है, और उसकी कोई accountability नहीं है, कोई parliamentary scrutiny नहीं है, यह सबसे बड़ी परिशानी है, जो मैंने आप से जिकर किया कि departmentally related standing committees होती है, MPs की अलग-अलग subject पे, वो लोग काफी scrutinize करते हैं, अगर आप लोग पनें, तो उससे आपको पता चलेगा, कि एक इंदरावास, इसकी में, गवर्मेंट ने 12,000-13,000 कोड़ डाल दिये, उसक अगर आप post budget बात करें, तो allocation अपनी जगे है, utilization के अपने बहुत बड़े problem है, आम तोर से क्या होता है, कि इस budget analysis में, हम लोग indicative तोर पे allocation अगरा देख लें, कि पिछले साल का और इस साल में क्या difference रहा, बट जो utilization ना हो पाना, उसके भी अपने बहुत बड़े reasons हैं, उसके ब से क्रोरल डेवलमेंट के बात करो, या माइनॉर्टी के कोई प्रोडाम के बात करो, आप लोग MSDP जानते होंगे शायद ना, मल्टी सेक्टरल डेवलमेंट प्रोडाम आप लोगों ने लगबग, काफी लोगों ने सुना है, कि ये 2007-08 से ले करके, 11-12 तक चला, फिर 12-13 से और इस दो फाइवर प्लान में चल चुका है, और फिर ये 17-18 में भी चला है, ये माइनॉर्टी के लिए एक स्कीम है, जहाँ पे माइनॉर्टी मतलब मुस्लिम्स, क्रिस्टिंस या जो भी अधर माइनॉर्टी हैं, वो 25 परसेंट वहाँ पे हैं, और वहाँ पे 8 इंडिके शुमूलियत है, वो कम है, या जो बेसिक एमिनिटीज, आप पानी ले ले ले, आप जो ट्वालेट्स ले ले ले, आप और भी बेसिक एमिनिटीज ले ले, आठीक इंडिकेटर्स पर उनका जहां पर लो आता है, उनके लिए MSDP चलाय जा रहा है, अभी फिलहाल जो है, वो खर्च करना है, आपको दिखेगा, कि खर्चा दिख रहा है, चुकि क्या होता है, गवर्मेंट आफ इंडिया जो पैसे भेज देती हो डिस बर्सल हो जाता है, एक्च्वल इटुलाइजेशन दिखता नहीं, तो इसी मतलब कुरिसिटी या कुछ रिसर्स के लिए मैं सोचा कि उसमें क्या हो रहा है, तो मैंने एक RTI फाइल कराया, उसमें एक प्रोविजन यह था, कि अब ब्लॉक लेवल पे, जब फ़ले, MSDP डिस्टिक लेवल पे उसका प्लान बनता था, इंप्लिमेंटेशन डिस्टिक लेवल पे होता था, 12.5 यह प्लान में ब्लॉक लेवल पे तो उस RTI से निगल की आया, कि आधे से जाधा ब्लॉक पास साल गुजर गए, अभी तक वो ब्लॉक लेवल फेसिलिटेटर एपाइड नहीं कर पाए, ऐसे ही में देखने लगा कि रूरल डेवलेमेंट प्रोडाम का क्या हश्र है, हमने RTI फाइल किया, मक्सद कुछ और था यह था कि, जॉब्स में मुसल्मान कितने हैं, मतलब पर्टिकुलर सेक्टर, जैसे बीडियो कितने हैं, या बीडियो से नीचे जो पोस्ट हैं, ग्राम डेवलेमेंट ऑफिसर, ग्राम सेवग इसे कहते हैं लोग, वो कितने हैं, तो उनको हम देखने कोशिश कर रहे थे, कि करीब-करीब 40% vacancies है, 40% vacancies है, और minorities का तो मतलब मैं calculate किया तो बहुत हार्ली 2% दिख रहे थे, videos या ब्लॉक लेवल डेवलेमेंट, ग्राम से अधिकारी जो हैं, वो बहुत हार्ली कम दिख रहे थे, तो मतलब कहने का मकसद यह है, कि यह जो पैसा जाता है, यह अपनी जगे है, बट पैसे का जो absorption capacity system में होना चाहिए, वो नहीं है, उस अग तक, तो होता क्या है, कि utilization क्यों नहीं हो पाते है, ठीक से planning नहीं होती, नीचे से जो report, मतलब detail plan report आना है, उसको बहुत हाई terms है, कोई annual work plan and budget कहता है, कोई detail project report कहता है, अलग-अलग इसकी मूँ का अलग नाम ह प्रोजेक्ट implementation plan होता है, अलग-अलग इसकी मूँ है, अपने-पने term coin के हो है, वो बहुत delay होके आता है, उसके अलावा फिर UCs जल्दी नहीं आते, planning होती है, तो बहुत ही एकदम बेगार किसी मतलब अवामी शमूलियत के होती है, तो नीचे से जो है, जो capacity चाहिए, पैसे को absorb करने का और लोगों को पैसे पहुचने का, वो चीजे नहीं हो पा नहीं, तो मतलब यह नहीं है कि अगर हम budget को सिर्फ BD देख लें और उससे picture निकल के आ जाए, वो बहुत ही misleading और meaningless है, उससे कोई फाइदा नहीं है, एक और चीज में आप से जिक्र करूँ, कि जैसे हम लोग देख लेते हैं कि MSDP में कितना पैसा है, या social sector की scheme में कितना पैसा है, या pension में कितना पैसा है, usually scheme का देखते हैं, बट एक सबसे बड़ी चीज जो है budgeting में है, जो important है, कि हम लोग unit cost देखें, unit cost का मतलब यह है, कि ICDS एक scheme है, उसमें या midday mail scheme है, या pension एक scheme है, या scholarship एक scheme ह लेकिन उस scheme में जो पैसा government दे रही है, किसी एक individual beneficiary को, सही में वो उसकी जरूरतों को पूरा कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, अब आप old age pension की बात करेंगे, government of India 200 रुपे देती है, अगर आप scholarship की बात करेंगे, pre-matric तो वो 1000 रुपे देती है, अगर आप आंगनवारी क जो receivers है, वो अभी entitlement के mode में नहीं है, उनको जैसे एक भीक या charity के तोर पे दिया जाता है, तो ये सारे जो aspects budgeting के हैं, वो अपने आप में बहुत important है, कई बार ऐसा होता है, कि जो scheme के design है, मल या कोई scheme बनाईगी, MSDP, MSDP एक program है, minorities के लिए है, 100%, 710 block में चलेगा, वो implement कैसे होत है, वो gap filling के लिए है, होता क्या है, कि उस scheme को implement करना है, तो हमें दूसरे schemes का guideline इस्तेमाल करना है, जो कि वो guideline बहुत minorities के लिए अलग से project बनाने या उसको tailoring के लिए scope नहीं देते, तो budgeting process में जो scheme design है अपने आप में, कई बार क्या होता है, कि वो बहुत बड़ा obstacle होता है, बह beneficiaries को पैसा नहीं पहुच पाता, साथ साथ जैसे क्या होता है, कि scheme के बारे में लोगों को awareness होनी चाहिए, मतलब media and publicity होनी चाहिए, उसके बहुत कम पैसे होते हैं, तो अवाम तक वो चीज जाती ही नहीं है, monitoring के लिए, बहुत अहम चीज है monitoring, कि अगर एक scheme कोई mid-day meal या कोई MS conclusion या किसी एक result पर या किसी नतीजे पहुच पाएं, वो काफी नहीं है, ultimately मैं यह कहूँगा कि सबसे एहम चीज यह है, कि budget से जो है, लोगों के जिन्दगी में बदलाव होना चाहिए, वो government कभी नहीं करती, वो government कभी outcome assessment नहीं करती, जादा तर non-governmental organization ही करते हैं, वही outcome evolution करत हैं, कि लोगों की जिन्दगी में particular program या particular scheme से क्या बदलाव आया, तो ultimately इस पूरे budgeting processes को अगर आप समझें, तो मतलब आखरी जो चीज है, वो यह है, कि जो outcomes हैं, वो improve हूँ, मतलब outlets की बात ना करें सिरिफ, या output की बात ना करें सिरिफ, कि इतने school बन गए, बट school दो खाली रह सकते हैं, खुद मेरे गाओं में PHC बहुत दिनों से सबसेंटर बना हुआ है, पर उस पर कोई NM नहीं आती है, तो उसका क्या फायदा है, ऐसे budgeting का, तो कई सारे चीज़े हैं, जिससे हम मतलब को ले करके ही, एक clear picture ला सकते हैं, अगर आप बात करें कि हम लोग क्या कर सक हैं, तो मैंने जैसे आप से जिखर किया कि यह जो चार फेजेज हैं, बजटरी साइकल के, उसमें NGOS अच्छे रोल प्ले कर सकते हैं, अच्छा मेरा मतलब खुद का international experience है, कि बहुत सारे मुलकों में अफरीका के और खुद मतलब Asian countries में मेरा जाना हुआ, मैंने देखा कि NG जोज ने काफी काम किया है, budget tracking method अपना करके, social audit करके, तो मतलब ऐसा नहीं है, कि एक जो scrutiny का budget का तरीका है, वो और शिरिफ एक फरोरी, 28 फरोरी के बाद वो बंद हो जाता है, ऐसा नहीं है, यह एक over the time of period एक पूरा एक process है, और उसमें NGO, civil society, इन्फरादी तोर पे आप हरको कोई शामिल हो करके, RTI फाइल करके, या दूसरे तरीके से डेटा ले करके, उसको assess करके, काफी चीज़ें कर सकते हैं, तो मैं इसी पर अपनी बात करूंगा, महुत बहुत शुक्रिया, स्लाव अलेकूं, बिजट कैसे बनता है, और बजट के इस दिले में हम क्या कर सकते है इस मौदो पर आपने बहुती है, आलिमाना गुफ्टगू सुनी, जावेज साहब चीज़ें यही नहीं कि फ़रंग से वाकिफ हैं, उसमें इन्वाल्व हैं, जो आदमी इन्वाल होता है, उसकी वाकिफित के लेवल दूसरा होता है, आपने बहुत अलिमाना गुफ्टग होती है एक कॉलम यह होता है कि जो साल गुजर चुका एक साल पहले का उसकी एक्शुल फिगर उसको आरिजिनिरि फिगर होती है पिछली साल जो परपूस कि हम B.E. быстрstep कुट होती है पिछले साल पांच माह गुजरने के लिए कर बाद फिगर्स को लेकर के मार्च जो जारी है उसके इस्टिमेट तेयर किया है उसको आरी कियाते है रिवाइज इस्टिमेट होता है। जो बात अभी आपको सामने आई वो तहम बात है कि जिस वक्ड़च बनता है, निसे अभी एक फरवर्य को बना, तो हम सब के तवज्जो को बादू है। क्या है क्या नहीं खासी क officersה को रही है लिंक जब भूरी हो today तो क्हामुशी हो जाता है तो छामुशी हे हो जाता है था जाएख आदाशा है हम नवागिप होते हैं और नहोज़र होते हैं है यस चैमिट करना होगा तो पिछले साथ जोना बजट बना जाए था रिवाइस करते हैं, उसके बाद हम लोग अभी साल पुरा हो जाएगा, अपर आडिट होगी, तब एक्शुल हो जाएगा, तो एक्शुल बजट रिवाइस, ये तीन सैकल में बजट की फीगर आपको सामने आती है, बजट तयार होता है दो भूले हेंड़ किते हैं, एक को रिवनू कहते हैं, भैजट की तौर पर अगर सड़क को बनाना है तो ये ये कैपिटल है, यह लिए कि सड़क बनना नौन्रिकरिंग नीचर का काम है, हमेशा हमना कि मैं अपने मदू पर आजाओंगा, यै यह बजट से मुत referral का आएंगे आगे जो मैं उस्तू कर रहे होंगे तो इस साल बजट तिसलिहार से तारीखी था कि इसमें तीन बनियादी ऐसे काम हुए जो पहले नहीं हुए थे और हर जो काम गलत हुआ हम यह नहीं दिए बलकि हम उसकी तारीफ कि नहीं जिकर करेंगे उसके इच्छा पहलू भ बहुत बाकि नहीं रही थी तक्रिबान एक्सपर्ट से करेंगे रहते हैं कि जो हुआ वो ठीक हुआ अलबता अब साब तस्वरा भी कहाँते हैं कि रेलवे की बहुत सारी खराबियां जो हैं पुस्तू का मौदों नहीं बनती हैं और पब्लिक डुमेन में नहीं आती हैं रेल्वे बजट के मर्च किया जाना एक नहा इवेंट इस साल हुआ उसके बढ़ाए नहा इवेंट यह भी हुआ कि बजट जो है वो प्री पोन कर लिए पहरे बनाया गया एक फरवरी को यह बी लंबे अरसे से अंगे लिए के रवायत थी कि फरवरी के आखरी तारिए को 28 29 को सुबह 11 बज़े बज़र पेश होगा वो खासकसिम करवाए तो तोड़ा है और ज्यादा वक्त मिलेगा प्लानिंग के लिए पहरा साल है मसाइल है लेकिन यह कंट्रॉल कर लिया जाएगा ज्यादा बहसत प्लान हो सकेगा वोटन एकाउंट यानि साल चुरू हो गया ब खत्म कर दिया गया इसको आप सुझेए यह पिछले कई साल से जब भी मुझे मौका मिला है वहर बज़र में का रहा हूं कि यह चीज होने वाली है प्लानिंग कर दिसको खत्म किया गया उसके बदले निती आयूग बनाया गया तो इस बात के इंडिकेटर था कि इस काम को ह होना है दुनिया में मजल शर्त टो तरीके हैं उसको चाहिए को आप हम काईटिलिस कहते हैं को सौचलिस कहते हैं तो तो इस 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 तलाह प्लानिंग की है जो सौचलिस्ट और नहरू झोके मुत अस्सीर थे रूस से इजिन प्लान मॉडल एकनॉमिक के एक्षिएर किया और इस पार्विट के सल्विश्विट ने आकर खतम किया, प्लान और नॉन प्लान का फर्ख, यानि यह के एक बजट यह बनेगा, कि अगले पांस साल में क्या होना है, और उस पांस साल में हर साल क्या काम होना है, दूसर बजट बनेगा, एक प्लान था, एक नॉन प्लान था, त कuis fore सक्काद का करीब है और पुरी दून Race रूज़ होता है उसका इंदाद दूसरा होता है किसी की किनलेने है आ cinco गर्यटीन जनल नहीं है, गर्ची इस यूपी और दो और मilly उन्हल को दो प्रास्स पर आइंदा इन नित्रव पर उसकी वज़े से इसको बज़ेब इस बनाए गिया है जैसा बज़े है इसका बनाए गाया गया है और अच्छे खाप दिकھÁइए. गए डी मुनिटाइशन की वए से जो मार पड़ी थी लोगों पर उस से लोगों की अमीदे थी कि एक कुछ बहतरी लाई जाएगी और कोशिश की गिए बजट में कि बहतरी आए नाए बहतरी लाए जाने के तस्वर पैदा हो जाए बजट पर तफसार करते हैं रहुल साहब ने ये बात कही थी किसार उसे शेर शायरी है अलेकि उस जादे शेर अशार हैं नहीं दो जिएकर हम खतात थे हैं और बड़ा कुछ है उन्होंने अगर आप देखेंगे तो लेकिन बाहरा लिए कि अशार तो आप पे शुरी यह है कि मैं आपके सुनाता हूं करिमारी के शे होगे तो कह देंगे अंगारा रखा किसने और किसने हवा दी है पूरी मुलक में हम सारे लोग जिस तरह परेशान हुए पचास दिनों के नाम पर जो कुछ हुआ जिस तरह हम बात हुई और जो हशर हुआ महिशत का और जिसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं मौजूद है किस री मौटाइशन का री मौटाइशन के वज़े से अगर कोई खराबी हुई है तो आगे ठीक हो जाएगी ये इस्तिलाह समाल की है जिस जिम्ला हुए समाल किया हुए तो ये पहरी दफ़ा है बलकर जिम्लों के मैंने नकल भी कर लिया था उस वक कहा था कि हमारी नियत अच् होती है उमीद है कि अच्छा हो जाएगा कि इस बुनियाद पे अच्छा होगा ये मालूम नहीं है बजट के सितले में अब बताया था कि पांच महीने के एक्ट्वल फीगर को ले करके प्रोसेस फीजियो लाई में चुरू हो जाता है चाल मेना गुज़ा चुका होता है प कि पूरे प्रेड के बारे में हकुमत उसके माहरीन ने खुल के अच्छाफ किया है कि जून के पहले कोई फीगर अवेलबल नहीं होगी हता कि रिजर्व बैंक अफ इंडिया ने ये कह जिए हमारे पास ये फीगर भी अवेलबल नहीं है कि इतना नोट जमा हुआ हुआ कि दाज्यूब की बात ये है कि बैंकिंग इंडिस्ट्री वाही इंडिस्ट्री है जहां हर दिन एकाउंट क्लोस किया जाता है हम लोग महीने कर ट्राइबल बनाते हैं साल में बनाते हैं क्वाटरली बनाते हैं हमारे हाँ जमात में निजामें तीन महने पर गोश्वारे आते लेकिन इदर बैंक तो वह इतारा है कि जहां जब तक कैश और एकाउंट नहीं जाए बैंक बंद नहीं होता है और हम सब के रिश्टार बैंक में काम करते हैं जानते हैं कि भाई जान दो भी रात में आरे हैं मालू में कैश नहीं मिल जा था बैठे में वहां हर दिन कैश क्लो कर लिए कि बहुती कम डेटा के पर बनाय हुआ बजेट है जहां एलेक्शन के मद नजर वादे किये गए हैं वादों की बुनियादे हमारे सामने नहीं हैं अगर यह कहते हैं कि था पर टायरेक्शन डायरेक्ट बढ़ेगा इतना परसिंट हो जाएगा तो यह था हम दावा करते हैं उम्मीद करते हैं दौा करते हैं लेकि तो घखिकत ऐन्याद क्या है इसब भी फरिगर यह नहींगे हमारे पर पर फगडर तो आपको जून में है वहाँ संसेट प्रोविजन होता है आप एक काम हर साड़क बना रहे हैं यह साड़क तीन साल में बनेगी यह फुल दो साल में बनेगा जब भी कोई कैपिटल विजेट लिया जाता है जिसकी मुद्द खतम होने के एक साल से ज्यादा है तो वो किस दिन उसका संसेट करेगा यह चीज से उसका इलाजमी हिस्ता होती है अब तक्रीब पढ़ जाईए तो उसमें संसेट मौजूद है लेकि वो दूसरा अंदाज है हम टेबर क्लोशिद खतम कर देंगे फ़ला साल तक हम यह जो वादे होते हैं इस साही रखी होती उस अंदाज का है जो प्रजेक्स लि कि राए यह स्णषेड क्यों किये हर कांजीक ऑक यू पूरा हो तक अगले साहे तो काम जारी रहे है है जो नहीं करेंगे बिछी साल हुआ तो आज यह अपरोवा बेलिए कि काम तीन साल तक चाल साल दे में चलेगा तो संसेट परोविजम्धि कि बगार प्लां नन प्लां क किया गया है जो इन तहाई नामुनासिब और गैर अम्री चीज़ है तो मैं इक खारत आप से के इस मौकिब पर कम से कम फार्न विस्टर ने अडमिट किया कि हाँ कुछ खराबी पैदा होने की इमकान है कि इनका इमकान है अगर खराबी हुई है तो इंशालला ठीक हो जाएग कि यू है फिर ठीक हो जाएगी लेकिन इंस्सेट की जो चैड़ अच्छी बात है बजड़ेट की वो यह है कि इम जी नरेगा के जो पिछले जारी थी जो पर जिस स्कीम का क्रेड़ पिछली हुकमत को जाता है और उसकी क्रेड़ को चिसले में शुरू कर विया हमारे फ़रान मिस्टर का यह था है कुनों उसके खिलाफ तो गुफटू की थी और पिछले अडमिसेशन के बड़ी नाकामी इस तो पर पिछले साल बाजिजे नाकासता कभूल किया इस साल बादापता उसे कभूल कर लिया और उसका दावा किया हमने उसमें अद्धा़ खर्च किया है जादा हम बजट दे रहे हैं यह उसको अपना लिया और यह एक अच्छी अलामत है और आम तर भी यह होता है कि पर्टिके स्टेशिन बदलता है तो पिछले काम हो रहा हो रहा होता है उसे खलाफ काम करता है शुरू का रवया इसी का था लेकिन गुड सेंस प्रिवेल किया उन्होंने उसको अक्तियार किया और उसके अलोकेशन को बढ़ाया गरचे गुफ्तू को हो चुकी है किया हिंदे में जिसको कहते है और उसके वादे कोई खर्च बढ़ा है वो कोई दी विलिंग दरेगा नहीं है बारहाल उसको क्लेम भी किया है और उस पर आगे अरादे भी है उसको आगे ले जाने का एक दूसी बात जो आप पर नोट करेंगे बजट में वहाँ सारी जुम्ले है कि छोड़े जुम्ले होते हैं लेकिन उसके रिप्रकेशन बहुत ज्यादा होते हैं जुम्ला यह है कि मैन पावर जो सिस्टम में लेबर सिस्टम में जो लाउज है उसमें तबदीली का इराद है कि वहाँ थम्रे इच्टम मेरे इच्छे जुम्ले हैं बजट की तक दखियर में कि साहब उसके अब वरकर्स करिए रिए उनके लिए armor creating hai कि जो आघ्रिए जो मैं आपको बियान कर रहा हूँ दिचस सुर्चाहाल है उसको मैं गाता हूँ कि निफाग की इंतहा है डबल टॉक की इंतहा है हुकुमत इस जो हुकुमत है उसके एक ट्रेड यूनिन विंग भी है हिंद मजदूर के दान सबाव अगरत पर नाम उसका है भारत मजदूर संग उस तो ने उसकी मखालफत कर दी है हुकुमत कर रही है एंद बाहर के इंवेशन में मेरा अज यह भी मेरा यही तरीका अक्ट्यार किया गया था हमारे हां वाजपाई साब के दमाने में भी और अभी जिचा किया गया गया था जब हम मुलक में FDI बढ़ा रहे थे मुलक में बाहर के अभूचमिन के असाथ यहां पढ़ रहे थे तो उसकी मुखालफत में हमने हमने हुकुमत ने अरसुस्स ने ग्जारा कायम कर लिया था और सौलिशी जागरत मजच के नाम से मुखालफत भी वही कर रहे थे और कर भी वही थे जो चाहे इसकी अलिफ्टी जूनिन के हाथ में होगी, वो भी उनी के हाथ में होगा, इसकी त्यारी की जा रही है, फॉरंट डायक्ट इंडिस्मेंट के बारे में यह है कि मजीद लिबराइज करने की बात हो रही है, जो कुछ हो चुका है, उससे और ज्यादा, फिगर्स में नहीं जाओंगे, इसलिए कि फिगर्स काफी आ चुकी है, आप देखती भी रहे हैं, पढ़ती भी रहे हैं, सुनते भी रहे होंगे, लेकिन वसूली बाते मैं आपको सामने करना चाहता हूँ, अच्छी बात जो एक हुई है, वो ये भी है, हमारे हैं बहुत बड़ा वर्क फोर्स और मैं समझे के मौजूद है, वोस्त आफिसस का, बड़े इंपलाईज भी हैं, उनके आफिसस भी हैं, और हंदुस्तान में जो पोस्तल डिबार्टमें के रीच है, अगर जो आने शुरू का था ये, तक एक डाकिया गौँ गौँ तक होँजाता फर्द फर्द से वाकिफ होता है, किसी और मार्केटिंग और डो टो सर्विस वाले इसको सुच नहीं सकते हैं, चमारे डाकिया कितना एफिशिन्ट होते रहे हैं, तो वो जी डिपार्टमेंट है, अब हमारा पॉस्ट आफिस पोस्कार्ट इस्वाल भी नहीं करते हैं, कुरियर इस्वाल करते हैं, तो सुरे मैन पावर के इस्वाल करने के लिए, बैंकिंग सर्विसिस कराने की बात की, पिछले हुकूमतों ने, और अभी आप देखेंगे कि, उनके हेड़ अफिन्ट पो परकूर्स आफिस को स्वाल करने की बात की जारी है। यानि जा जाएङरे भी नहीं हमारे पास मैन पावर है, निसोर्स है, और जा फैसलीटी है, उसको मक्ते हैं, इसको कामों के रिए स्वाल करने की बात ह disagना बात की है, और मैं अपनी तोर पर इसे बहुत पोजिटिव सी समझता हूँ आप अत्य बड़े मैं वर्क फोर्स को अत्य वारे असेट को बरबाद नहीं कर सकते हैं उसके समझता हूँ कि यह के प्रूडेंट अप्रोच अच्छा अप्रोच है इसके लावे चंद बाते हैं आप साम में पेश करनी हैं वह लंबी को तूर नहीं करनों का वक मौझूद थी अब हम आदी हो गए हैं कोई मरखवत नहीं हो रही है पिछले दिनों आप में जो लोग इन्वेस्ट पी रखते हैं उनको मालू होगा को आल इंडस्टी से मुतलिव जो कमपनी हैं उनके शेर्स बड़ी तादाद में पॉब्लिक डिसिबुशन होगा है और इस बजट में कहा गया है कि रेलवे से मुतलिव पी कमपनी है हाईर सिटी वगरा उनके शेर्स की वो अपने शॉक एक्षेंज में डाला जाएगा उनको भी डिसिन्वेस्ट किया जाएगा तो खामोश ही के साथ है हकुमत अपना हिस्सा जो है बिदनिस के हां से निकाल रह ही है यह चीज अच्छी ही है बुरी है आफसा गुस्वा आप कर सकते हैं लेकिन बहराल यह बात कहीं आ सकती है कि जैसे किसे अबबा ने जाजाद बनाई हो अब बेटा बेजबिश के खा रहा हो मत्या मेरा तफसरा मिसाल में शामिल है नहरू और सेरा में मुलक में जो जो शुरू हुआ था यह प्रॉस्स खामोशी से जारी है इस बजट के पहले हम पांचे कंपनी के शियर से बड़ी कंपनी के और इंडिस्टीज के प्रॉफिट अनको बेचा गया है और यह एलान कर दिया गया कि साब हम यह काम करने जा रहे हैं रेल बेस सिस्मतार सीटी व यह तेक्निकल गुफ्तगों सकती है और आप समझे के शियर मार्केट होता है वसी कंपनीटीज भी मार्केटिंग होती है जहां ना खरीदना होता ना बिचना होता है यह पूरा पूरा बाहौल होता है जुए का आप कह लिए पूरा महल जुए का वाजबाई साब के दमाने में कॉम्रटीज मार्केट बड़े फमाने बशुरू हुआ था एग्रिकल्चर सेक्टर में बढ़ाने के एलान बजट में मौजूद है और मैं कह सकता हूँ जिस जी इस आइटम को लिया गया है कॉम्रटीज मार्केट में उस आइटम का कॉस्ट मुल्टिपलाई किया है जो तरीकर से जो बहराल एक मार्केट यह होता है कि मुझे और आपको ना मुझे बेजना ना आपको खरीदना है एक एगेंसी है हम ने वादा कर लिया कि फलना तारीख को इतना आपको देंगे इस रेट पर वो तारीख आई रेट को मार्केट के जाज़ा कम होगा डिफरेंस ले लिया हम लोगों ने ना नियत बेचने की ना खरीदने की मार्केट पर जाकर इस सेशन हो गया फलना आगी की तारीख में हम आपको पैसा देंगे और लेंगे वाज़े तोर परी जुआ है पुरी दुनिया में जा ली है कर प्ले दुनिया भी कहते है इसे फंड आएगा और उसे बार्केट में फुलो होता है लेकि सब गाने की बाते हैं मुलक की मईश्यत की खराब की हिसा है जो शुरू को अथा वाज़ पैसमें में उसके मधीद बढ़ाये जा रहा है और अफसूस की बात यह है कि अगरिकल्जियस सेक्टर जो हमारा बहुती महफूस सेक्ट मैं बडा सकता हूँ कि यह जो बजट इस साल पेश हुआ है इस बजट में प्रेजिट इस बाइटेशन के शृट करो चाई बदला आए ह। मैं बावर्ट पार्ण ते पेश करता रहा हूं अगर साल, इस साल कोशिश की तो मुझे वक्त नहीं विलाता है, जितना तब्दीली हुई है, मैं उसे हक अदा करता है, इतने बिद्धिया की गई हैं, और तब्दीलियों के अरादे बहुत जादा हैं, इसी भी एक भी साल भा की आगे जमा करेंगे, तो उसको दिखा देंगे, यह मैरा लेवी लाविलिटी है, हुकमत इलान कर दिया रेल्वे के बारे में, कि रेल्वे के आइंदा आगांटिंग होगी, वो ट्रेडिंग सिस्टम पे नहीं होगी, मत्ब कैश सिस्टम पे होगी, अन्य जैसे वो यह स् परिजनिटेशन फीगर अची हो जाती है, लाविलिटी इसको दिखाने के दवूद पेश नहीं आती है, यह मसाइट और मार्च में आपने काम ले लिया, अपने ले पेमेंट करेंगे, तो खर्ट जमेंगा देते हैं कि अपने पेमेंट करेंगे, तो इस तरी यह तरी यह नहीं आई है, उसको दिखाने से बज़ जाएंगे, जो पेमेंट कर दिया, जो आमदनी होगी, उसके काउंटिंग होगी, जबकि इन रेलवेज मुलक के सबसे बड़ी नस्ती है, और यह तरीखा मुलक में कानुनी ज़ूर पर सिर्फ और सिफ चैरिटिव ज़िदारों को या इन ज़िए उसको हासिर है, किसी और के लिए कानुनी तरीखा नहीं है, लेकिन एलान माजूँ है, छोड़ा सा जुमला है, पाराग्राफ एक सो सी का सी में, एक सिंटर्स भी पूरा नहीं है, वहाँ बात कह दी गई है, और बड़े बड़े इशूद में, बात कह दीग प्रविजिन सहाँ वाकिफ होंगा, और दुसरी जो लोग के छोटी कंपनी, छोटी मोज़ा पचास कोड तक की जो इनका टरन ओवर है, छोटी है नहीं होती हमाई तवज्यर दिया से, उनके कुछ टैक्स में बेनिफिट दी गई है, यह तो जुमाई बेनिफिट हैं तक्र इन सारी बेनिफिट की बुनियाद, जो टैक्स कलेक्शन है, आम दिली की ज़राया है, उसका डेटाबेस का मज़ोर है, जावेश सहां में बेनिफिट हैं कि यह जो वादे हैं, अमन हो जाएगा, नतीज़ जो निकलेगा, उस वादे कलेक्शन हो चुका होगा, जो फादे लाही रब्लामीन